Friends, welcome back to my channel facts and me in hindi और मैं वर्षा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम एक और कान से रिलेटेड वीडियो लेकर आए हैं क्योंकि कई लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं और जो मैंने प्रीवियस में दो वीडियो बनाई थी लम्प्स बिहाइंड the year, यानी कान के पीछे गठान हो जाना या फूल जाना, इस पर मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ, पर उस पर बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं, इनके लिए क्या ट्रीटमेंट आप कर सकते हैं, क्यों हो जाता है, इन सभी के बारे में आज हम फिर से डिटेल में बात करने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, कान में किसी तरह का इन्फेक्शन होना, डिस्चार्ज होना या तकलीफ़ होती है, इन सभी पर मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है। आपको कान से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम है आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं कान के पीछे यानी कि इस जगह पर सूजन आ जाती है। तो ये जो जगह है इस पर सूजन क्यों आती है, पहले हम ये समझ लेते हैं। यहाँ पर फूल जाता है, सूजन आ जाती है, तो इसके कई सारे रीजन्स हो सकते हैं, लेकिन आज हम जिस पे बात करने वाले हैं उसके Symptoms के बारे में आप जान लीजिए। अगर आपको कान में किसी तरह का डिस्चार्ज हो रहा है, पस आ रहा है और उसके बाद में आपको यहाँ पर दर्द भी होता है, या फिर आपके कान के इस जगह पे जो हिस्सा है वहाँ पर आपको कुछ फूला हुआ सा लगता है जिसमें कि तेज़ दर्द होता है, तो ये होता है पस के कारण से। जब हमारे कान में डिस्चार्ज बढ़ रहा है, हमारा कान में बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज होता है, बहुत ज़्यादा पस होता है और वो बाहर नहीं निकल पाता, तो वो कान के अंदरूनी हिस्से में यहाँ जा कर के इकट्ठा हो जाता है और वो फूल जाता है, जिसके कारण से इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि हमारे कान का जो स्ट्रक्चर है, तो कान और ब्रेन में एक लेयर होती है। जब हमारा आ, कान का इन्फेक्शन ऊपर की तरफ जाता है तब ब्रेन की तरफ जाता है, और इन्फेक्शन अगर नीचे की तरफ आता है तो इस जगह पे जाकर के फूल जाता है या फिर वहाँ पर पस पड़ जाता है और वहाँ जाकर फंस जाता है, तो इस तकलीफ़ आपको होती है। और इसी को लेकर के कुछ लोगों को कन्फ्यूज़न रहता है कि हमें गल्स हुआ है या जो हमारा कान का इन्फेक्शन है उसकी वजह से यहाँ पर सूजन आई है। तो आप यहाँ पर देखेंगे जहाँ पर आपका ये जॉ लाइन यहाँ ख़त्म होता है, यानी कि कान के बिल्कुल नीचे, कान के थोड़े से ऊपर या पीछे की जगह पर आपको इस जगह पर फूला हुआ होता है और दर्द भी होता है साथ में। बहुत क्लियरली समझने के लिए आप ये समझ सकते हैं कि आपके कान में डिस्चार्ज है जो कि यहाँ जा कर के इकट्ठा हो गया है। <clears throat> तो इस तरह का इन्फेक्शन आपको हो जाता है। तो आ, ये अगर आपको इस तरह का इन्फेक्शन है तो हंड्रेड परसेंट वो कान की वजह से है, ये मम्प्स नहीं है और टॉन्सिल्स की भी समस्या नहीं है, ये कान के इन्फेक्शन की वजह से आपको क्लियर हो गया होगा। तो अब हम बात करते हैं इसके लिए क्या ट्रीटमेंट है और क्या इलाज किया जा सकता है। फ्रेंड्स, हमारे कान में कुछ नोड्स होते हैं जिनमें कि पस जमा हो जाता है, जिसके कारण से आपको दर्द होता है। तो यहाँ पर भी वो फूल सकता है, या फिर आपका ये छोटा सा जगह दिख रही है यहाँ पर भी आपको दर्द महसूस हो सकता है, अंदर पूरी ट्यूब है उसमें सूजन आ जाती है। तो इसके लिए आप घरेलू तौर पर क्या कर सकते हैं, आप सिकाई कर सकते हैं ठंडी और गर्म, इससे आपको राहत मिलेगी। दूसरा, आप शुरुआती तौर पर क्या कर सकते हैं, आपको एंटीबायोटिक्स लेने हैं। एंटीबायोटिक्स क्या होते हैं, आपकी बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को बढ़ने नहीं देते हैं और उसको जो आपका पस है वो कम करते हैं। दूसरा होता है आपको स्टेरिलाइज ड्रॉप होती हैं, ईयर ड्रॉप जो होती हैं कान को स्टेरिलाइज करती हैं, तो वो आपको डालना है। कौन सी डालनी है ये आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। पस को रिमूव करने के लिए कौन सी ड्रॉप बताई है आप देख सकते हैं, ठीक है, उसका यूज़ कीजिए। ड्रॉप क्या होता है, आपके जितना भी इंटरनल पार्ट है सभी जगह पहुंचती है और अच्छे से आपके क्लीन को स्टेरिलाइज करती है और साथ में ड्रॉप के साथ में जो पस है वो बाहर आ जाता है, तो इसलिए आपको यूज़ करना है। तीसरा है कि आपको दर्द और सूजन हो रहा है तो दर्द और सूजन के लिए भी आप टैबलेट ले सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि ये अगर आपको है तो कितने दिन तक आपको लेना है और कब फ़ायदा होगा। तो अगर आप एंटीबायोटिक और मेडिसिन लेते हैं, ड्रॉप का इस्तेमाल करते हैं तो तीन दिन में आपको रिलीफ मिलेगा। अगर आपकी ये समस्या तीन दिन से ज़्यादा चलती है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है, जा कर के दिखाना है। तो I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई क्वेश्चन है तो कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।